तो दोस्तों इंडियन Box Office पर हजारों रिकॉर्ड्स तोड़ चुकी सुपरस्टार सनी देओल की film Gadar 2 Indian box office पर आज अपने 19वें दिन भी रिकॉर्ड्स के झंडे गाड़ती हुई नजर आ रही है। और दोस्तों इस फिल्म के आज अपने 19वें दिन के भी जो कलेक्शन है वो इस हफ्ते रिलीज होने वाली ड्रीम गर्ल 2 से कहीं ज्यादा बेटर और ब्लॉकबस्टर है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म गदर 2 के 19 दिनों के इंडियन और world wide box office collection के बारे में जानने वाले हैं दोस्तों कि ये फिल्म आज कौन कौन सी फिल्मों की रिकॉर्ड्स को तोड़ रही है और क्या ये फिल्म बॉलीवुड इतिहास की बिगेस्ट ग्रोसर बनने वाली है या नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप भी इस फिल्म का इंतजार बेसब्री से कर रहे थे, Box Office से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स चाहते हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अनिल शर्मा सर के डायरेक्शन में बनने वाली एक्शन हिस्ट्री ड्रामा फिल्म है गदर 2, जिसके लीड में आपको सुपरस्टार सनी देओल, अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा नजर आए थे। बजट था दोस्तों इस फिल्म का मात्र साठ से पैंसठ करोड़ रुपए का। ऑल ओवर इंडिया में दोस्तों इंडिपेंडेंस डे यानी कि दोस्तों स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रिलीज होने वाली इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन से अपना जादू बिखेरना शुरू किया और अपने पहले दिन जहां हिस्टोरिकल 40 करोड़ रुपए कमाए, तो वहीं दोस्तों इंडिपेंडेंस डे वाले दिन इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो 55 करोड़ रुपए के भी आंकड़े को पार करने में कामयाब रहे। सुपरस्टार सनी देओल बॉलीवुड सिनेमा के ऐसे सुपरस्टार बन चुके थे जिसकी फिल्म ने अपने पहले ही वीकेंड में दो दिनों में 55 करोड़ रुपए की ऐतिहासिक कमाई की हो। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के टोटल की तो दोस्तों अपने शुरुआती पांच दिनों में 230 करोड़ और अपने सात दिनों में यानी कि अपने पहले हफ्ते में दो करोड़ रुपए की जादुई आंकड़ों को छूने के बाद इस फिल्म ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और अपने दूसरे हफ्ते में भी ये फिल्म Box Office पर शानदार कमाई करती हुई नजर आई। अपने शुरुआती बारह ही दिनों में 400 करोड़ रुपए की धमाकेदार कमाई करने वाली इस फिल्म ने दोस्तों अपने दूसरे हफ्ते तक टोटल 419 करोड़ रुपए के आंकड़ों को पार कर लिया था, जबकि दोस्तों वर्ल्ड वाइड Box Office पर यह फिल्म 500 करोड़ रुपए के भी आंकड़ों को पार कर चुकी थी। लेकिन अगर बात की जाए यहां पर इस फिल्म के अपने तीसरे वीक के Box Office Collections की, तो दोस्तों बताते चले आपको कि अपने पहले और दूसरे हफ्ते में पठान, वॉर, टाइगर जिंदा है, बाहुबली और कई सारी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को तोड़ने वाली इस फिल्म ने तीसरे हफ्ते की भी शुरुआत Box Office पर काफी स्ट्रॉन्ग नोट के साथ की। अपने पहले हफ्ते में ओ माय गॉड 2 और जेलर से कंपटीशन मिलने वाला था। अपने तीसरे हफ्ते में दोस्तों इस फिल्म को कंपटीशन मिला आयुष्मान खुराना की फिल्म ड्रीम गर्ल 2 से। और दोस्तों ड्रीम गर्ल 2 के कंपटीशन के बावजूद भी इस फिल्म ने इंडियन Box Office पर अपने तीसरे हफ्ते में धमाकेदार शुरुआत की। अपने पंद्रहवें दिन दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस 6 करोड़ रुपए के रहे, तो वही दोस्तों अपने सोलहवें दिन के कलेक्शंस के साथ ही यह फिल्म बॉलीवुड इतिहास की one of the biggest grosser बन चुकी थी और केजीएफ चैप्टर 2 जैसी भयंकर ब्लॉकबस्टर फिल्म के रिकॉर्ड्स को भी इस फिल्म ने तोड़ दिया। मात्र 16 ही दिनों में दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो चार करोड़ रुपए के आंकड़े को इंडियन नेट Box Office पर और साढ़े पांच सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को दुनिया भर के Box Office पर तोड़ चुके थे। लेकिन दोस्तों अपने सत्रहवें और अट्ठारहवें दिन के कलेक्शंस की बात की जाए तो दोस्तों अपने सत्रहवें दिन भी इस फिल्म ने एक बार फिर से रिकॉर्ड्स के झंडे गाड़ दिए और दोस्तों इस हफ्ते रिलीज होने वाली आयुष्मान की ही फिल्म ड्रीम गर्ल टू से कहीं ज्यादा अच्छी कमाई इस फिल्म ने अपने तीसरे संडे में की है। इस फिल्म के दोस्तों अपने सत्रहवें दिन के जो कलेक्शंस थे वो सोलह करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए के रहे और इसी के साथ इस फिल्म ने चार सौ छप्पन करोड़ रुपए के भी आंकड़े को आसानी से पार कर दिया और ये फिल्म बॉलीवुड इतिहास की थर्ड हाईएस्ट ग्रोसर और सबसे फास्ट साढ़े चार सौ करोड़ के क्लब में शामिल होने वाली हिंदी फिल्म बन चुकी थी। लेकिन अगर बात की जाए यहां पर अब इस फिल्म के अट्ठारहवें और उन्नीसवें दिन के कलेक्शंस की, तो दोस्तों जिस तरह से यह फिल्म इंडिया में कमाई कर रही है उसी तरह से दोस्तों इस फिल्म को ओवरसीज में भी ऑडियंस पसंद कर रही है। यह फिल्म दोस्तों अमेरिकन Box Office पर अभी तक तीन मिलियन डॉलर के आंकड़े को पार कर चुकी है, जो कि दोस्तों सुपरस्टार सनी देओल के करियर की one of the biggest hit साबित हो चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म को अभी तक ऑल ओवर इंडिया में तीन करोड़ से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं। साढ़े पांच करोड़ लोगों ने दोस्तों गदर को इंडियन Box Office पर उस वक्त पर देखा था और दोस्तों गदर टू भी अब तक तीन करोड़ से ज्यादा लोगों को दिखाई जा चुकी है। और दोस्तों उम्मीदें हैं कि इस फिल्म के जो लाइफ टाइम फुटफॉल से वो साढ़े तीन करोड़ रुपए के भी आंकड़ों को पार कर दे और अगर साढ़े तीन करोड़ रुपए के आंकड़ों को पार करते हैं तो दोस्तों इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो छह सौ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल में दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस की बात की जाए तो इस फिल्म ने कल यानी कि अपने थर्ड मंडे में भी इंडियन Box Office पर स्ट्रॉन्ग होल्ड करते हुए पांच करोड़ दस लाख रुपए कमाए हैं। तो वहीं दोस्तों ये फिल्म आज अपने दोस्तों उन्नीसवें दिन भी इंडियन Box Office पर काफी अच्छा होल्ड करती हुई नजर आ रही है। और दोस्तों इस फिल्म की आज की एडवांस है वो इंडियन Box Office पर उननब्बे लाख रुपए की है। मॉर्निंग से ही दोस्तों इस फिल्म की जो ऑक्यूपेंसी है वो काफी अच्छा ट्रेंड कर रही है और ये फिल्म आज भी सत्रह से बीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी लेकर ओपन हुई है। ऑन स्पॉट बुकिंग दोस्तों इस फिल्म को लेकर सिंगल स्क्रीन पर आज भी काफी दमदार है और यही वजह है कि ये फिल्म दोस्तों आज इंडियन Box Office पर एक बार फिर से साढ़े चार करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। ऐसे में इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो चार सौ छियासठ करोड़ रुपए का इंडियन नेट Box Office पर हो चुका होगा। वर्ल्ड वाइड Box Office पर दोस्तों ये फिल्म ऑलरेडी छह सौ करोड़ रुपए के प्रेस्टिजियस क्लब में शामिल होकर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बन चुकी है। दोस्तों इस फिल्म के पास कल और परसों के बाद एक बार रक्षाबंधन की छुट्टी है, उसके बाद फिर से वीकेंड शुरू होने वाला है। इस वीकेंड में दोस्तों कोई भी बॉलीवुड फिल्म रिलीज नहीं हो रही। यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म Box Office पर इस हफ्ते में ही पाँच सौ करोड़ के क्लब में शामिल होकर पठान के रिकॉर्ड्स को तोड़ चुकी होगी। आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और Box Office बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।